जैशी कृष्णा एवरीवन स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल आज लडूगपाल ड्रेसीज में आज की वीडियो में मैं आपको यह ड्रेस बनाना सिखा रही हूं इस ड्रेस यह मैंने स्टोकिंग की हेल्प से बनाई है ड्रेस यह आप देख सकते हैं इसमे मैंने काफी कलर से बनाई है जो मैं आपको कलर बनाना सिखाऊंगी वह रेड औरेंज और यालो के कॉम्बिनेशन में है यह मैंने बेबी पिंक कलर बेनाया था पहले यह इसके साथ यह मैंने दुपट्टा भी बनाया था यह थोड़ा ज्यादा हैवी बनाया था मैं अब इस ड्रेस के लिए हमें क्या चाहिए है वह मैं आपको बता देती हूं मैंने यह यजलो कलर की शनेल दिया एक स्टॉक इंग वायर्स आप इसमें सिल्वर और गॉल्डन कलर दो कलर साते आप कोई भी कलर्स यूज कर सकते हैं इसमें एक मैंने यह लटकन बनाने के लिए यह छोटे-छोटे यह फुंदे लिया है यह इसका मैं लटकन बनाऊंगी एक यह फ्रैट जिससे हम यह स्टोकिंग को फॉल्ड करेंगे और यह स्टोकिंग के कलर्स यह लैस जो हम साइट्स में लगाएंगे इसके बाउंडरी पर और यह कुछ स्टोन्स जो हम इसकी हर एक लीफ पर लगाएंगे इसकी हर एक लीफ पर स्टोन लगेगा इसमें हमारे ग्ल्यूगन का और एक यह गोटा वीबन जो हम इसकी चोली के लिए यूज करेंगे और इसके बैल्ट के लिए यूज करेंगे और एक यह टैटन का बेस जो मैंने अल्डेडी कट कर दिया है एट इंच का सर्कल यह फॉर इंच ड्रेडियस लेकर एट इंच का डायमेटर यह कट हो चुका है और एक यह बोटल यह आप कोई भी बोटल ले सकते हैं इससे मैंने यह स्टॉकिंग की वायर्स को राउंड श इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिएगी वायर्स के लिए हमें सबसे पहले चाहिएगी वायर्स के यह बोटल इससे इस तरह से इस तरह से इसे फोल्ड कर लीजिए और यहां से कट कर लीजिए इसी तरह से आपको जितनी लीफ्स चाहिए आप बना लीजिए 10-15 लीफ्स बना लीजिए आप फोन नंबर की पुशाक के लिए इसी तरह से यह जो मैंने बनाई है लीफ्स यह बड़ी लीफ्स है आप छोटी लीफ्स भी बना लीजिए वह आपको 6-7 लीफ्स के इंदर अब मैं आपको यह स्टॉकिंग कैसे इसके उपर लगानी है यह भी बता देती हूं यह फूल स्ट्रेचिबल होती है यह देखिए इस वायर को यहां से ऐसे पकड़िए इसे इस तरह से जितना स्टेच हो सके उतना स्टेच कर दीजिए एक स्टॉकिंग में अराम से टूव लीफ्स बन जाती है अब हम थ्रेट का यूज़ करेंगे अरडिए इसे इस तरह से तुरू था 3 अब यह हम एक्स्टर जो है उसे कट कर लेंगे यहां से अब इसे बिल्कुल किनारे से करिएगा इसके कॉर्णर से ताकि जो हमारी स्टोकिंग है वेस्ट नाओ यह देखिए हमारी लीफ त्यार है अब हम इसे थोड़ी सी शेप दे देंगे यह बीच से इसको बिल्कुल सेंटर पॉइंट से इसे पकड़ेंगे और थोड़ा सा खींच लेंगे और इसे यहां से यह देखिए लीफ की शेप बन चुकी है पूरी यह मैंने पहले से ही कुछ नियुके यह ने पर शेप बन चाहिए यह चुक्साइब अं गजह कड़ना भी यह फिर बीच लेवान दाखिए यह चुला गता देंगे आपको ते सुलेसे लेगे यह बिल्कुल सेंटर पॉइंट से इसको करना है और इसे इस तरह से इसके सेंटर पॉइंट से और इसो इ तो हम स्टार्ट करते हैं इसका बेस बनाना हमने ये पहले ही टर्टन का ये काट लिया है सरकल शेप में 8 इंच का अब हम इस पर ये शनील लगा लेते हैं लीव्स को और ये जो स्टॉंग सा इंसे एक बार साइड कर दीजी आप सबसे पहले जो ये मैंने बीच में सरकल लगाया है आप इसे कट कर दीजिए ये मैंने इनकी कमर के लिए लगाया है इाद़िकिं कर नादी कर दो कर दीड़ती है इड़ीड अबरादी रार्री 2 बार भार चारी अ कर दीफे हैं कर दो बार खोग बार बारिव बार के अमेंसे किर क्राई बार और ल tutti कर दो कि बल्यू गन की हेल्प से हमें से हमें पर पेस्ट करेंगे यह पर चाहिए तो एक स्टिच भी लगा सकते हैं यहां पर अब अब आइ है आई है आइ आई है है इस अब आइ आप इसे हल्का हल्का प्रैस कर दीजिए अब हम इसे हां से कट कर लेंगे अब हम इसे हां से कट कर लेंगे किनारे से कट कर लेंगे झाल झाल यह हमारा कट हो चुका है अब हम इसके यहां पर जाउंट सर्कल्स है जो उसे कट कर देंगे लेकिन उसे हमें किस तरह से कट करना है इसे यहां पर शेप देंगे और यह जो सेंटर पॉइंट है इसे इस तरह से कट कर देंगे यहां पर ऐसे कट लगाएंगे जो यहां पर ऐसे पोड़ हो जाएंगे आप लोगन पीट पसे ही एंगे यहां पर पेस्टिंग भी कर देंगे अबहने हैं आपाव आपड़र आपाव देट देट रखर आपना में पाव आपना देट बला है अब हमें आपर दीबन के यूज़ करेंगे इस तरह से एक एक डॉप लगा देंगे ध्यान से लगाईएगा कि आपके हाथ को बिल्कुल भी हामना हो अब हूचल करता हुड़ा हुड़ा हुबा हुट आपके हुपशा आपके हुट स्वेगा हुपशबाईगा प्रेश पहला हुगा हुपशा हुट झाल या झाल आप नहीं तो नहीं तो कि अज़े कर देंगे जब आपको चाहिए आपको दो कि कर देजिए अब हम लैस का यूज़ करेंगे जो हमारे इसके बांडरे में लगेगी आप चाहिए तो ये ग्ल्यूगन की हेल्प से भी कर सकते है और स्टीच भी कर सकते है इसे इसी तरह से हम ये पूरी में दालेंगे बांडरी बांडरी पर ये देखिए हमने ये लैस लगा लिया है आप इस लैस को बिल्कुल भी खिंचकर मत लगाईएगा क्योंकि अगर आप खिंचकर लगाएंगे तो इसमें सर्व बढ़ जाएंगे यहां पर साइट्स में और ये मुड़ेगी आपकी बार बार अब हम यहां पर जो लीव्स है इसका काम करेंगे जो बड़ी लीव्स है मैं आपको बता देती हूं पहले जो बड़ी लीव्स है उसको हम यहां साइट्स में लगाएंगे और जो ये छोटी लीव्स है उसको हम सेंटर पॉइंट पे लगाएंगे अंदर की तरफ तो हम स्टार्ट करते हैं लीव्स लगान लीव साथ थोड़ा ध्यान से लगाईएगा क्योंकि इसके अंदर कई बार अपने जो हाथ है उसको भी हाम कर जाता है लीव साथ बार अपने बार अपने लाईएगा क्योंकि लाईएगा क्योंकि अंदर का जाता है झाल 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 झाल